नमस्ते दोस्तों, आप सबका स्वागत है आपके अपनी चैनल fantasyduniya में। गाइस इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे Krefeld T10 का आज का दिन का जो पहला मैच खेला जाएगा ना, BYS vs GSB के बीच, उसके ऊपर हम लोग ये वीडियो बनाएंगे। तो ध्यान से आप अंत तक वीडियो देखना। डिटेल्स में analysis करने वाले वीडियो में लास्ट डे हमारे लिए अच्छा था, आप जाके टेलीग्राम पे विनिंग्स भी देख सकते हो। होप ये दिन भी हमारे लिए बहुत अच्छा जाएगा। और इस मैच के बाद जो हम लोग कवर करेंगे वो next Krefeld T10, others matches, XC twenty two and कुबरे के पिक्स आपको मिलेंगे। कहाँ पे मिलेंगे? मिलेंगे टेलीग्राम पे, तो जुड़ जाना टेलीग्राम। इसके लिए डिस्क्रिप्शन या फिर कमेंट सेक्शन वाला लिंक यूज़ कर सकते हो, इजीली टेलीग्राम एक्सेस हो जाएगा। लिंक पे अगर जाओगे, प्रेस करोगे या फिर सर्च कर सकते हो एट the rate लगा के @teamsfdf। मैं फटाफट से आता हूँ इस मैच के analysis में। देखोगे तो दोनों टीम ने एक एक मैच जीता, फ़र्क इतना है जीएसबी ने चार खेल के एक जीता और ग्रुप टेबल में सबसे नीचे है BYS ने दो जीत खेल के एक जीता है। आता हूँ मैं analysis में। क्लाउडी वेदर तो मुझे हर दिन दिख रहा है बट बारिश नहीं आ रहा है, चलो अच्छा बात है। नब्बे से एक सौ दस रन रहता है इस ग्राउंड का एवरेज स्कोर। मैं आपको पहले दिन से बता रहा हूँ, जर्मनी का नेचर ऑफ क्रिकेट है थोड़ा फास्ट फियरलेस क्रिकेट, मतलब यहाँ पे विकेट भी गिरेगा रन भी बनेगा, ठीक है। न्यूट्रल बैलेंस ट्रैक है। जीएसबी से analysis स्टार्ट करते हैं, लाइक करके स्टार्ट करना। जीएसबी से ओपन करेंगे नियामत शाह, साथ ही साथ दो ओवर भी डाल सकते हैं। देखो लास्ट दो मैच में तो डाले नहीं है, बट हाँ specially well ball first death में आ जाएंगे बॉलिंग करने के लिए, साथ ही साथ बैटिंग भी टॉप ऑर्डर में कर लेगा। तो मस्ट पिक तो रखोगे, और अगर बॉल फर्स्ट हो रहा है तो बढ़िया कैप्टन वाइस कैप्टन ऐसा मैं मानता हूँ, ठीक है। हसनैन नकवी, यहाँ पे थोड़ा सा आपको ना क्वेश्चन मार्क लगाना पड़ेगा, क्योंकि ये ना अक्सर आपको ना चोक करते हुए दिखेगा। Choke in the sense guys, कभी कभी बॉलिंग ने नहीं डालेगा। अब देखो अगर ये बंदा बॉलिंग नहीं डालता है, कौन गाइस, हसनैन नकवी, तो ना यहाँ पे बीच में ना हम लोग फंस सकते हैं। तो ये कैप्टन वाइस कैप्टन बनाने से पहले इनको दो बार सोच लेना क्या बनाना सही होगा। मेरा मानना है नहीं होगा, बट टीम में रख सकते हैं हम लोग। परितोष बैरागी बहुत ही अच्छे प्लेयर है, इस सीजन में तो अच्छा खास किया नहीं है, बट डोमेस्टिक में इस टीम का लीडिंग स्कोरर साथ ही साथ रन गेटर में से एक है। अब नीचे के मिडल ऑर्डर कुछ खास नहीं है, स्पेशली बॉल फर्स्ट क्या होता है ना, नियामत थोड़े से हिटिंग कराते हैं या फिर बैरागी हिटिंग कराते हैं बैटिंग फर्स्ट, बाकी इनका मिडल ऑर्डर में सपोर्ट नहीं मिलता है। मतलब ओपोनेंट के जो मिडल ओवर्स के या फिर डेथ ओवर के बॉलर है ना, वो बहुत इंपॉर्टेंट है। जैसे कि शब्बीर अली हमारे लिए थे लास्ट मैच में, कमाल का पिक था, पर जनता इनको ड्रॉप करके आ रहे थे, हम लोग उनको रखा था और शब्बीर अली ने वन साइडेड विन कराया था हमारे पहला मैच। आबदीप अशगर, ये ना देखो ये डोमेस्टिक में इस टीम का मोस्ट इंपॉर्टेंट प्लेयर में से एक है, बट इस सीजन में अच्छा खेला नहीं है, तो बॉल फर्स्ट ट्राई करेंगे, बॉल सेकंड ड्रॉप। रहीब नवाबी एक बहुत ही अच्छे प्लेयर है गाइस, एंड मैं पर्सनली फील करता हूँ कि अच्छा बॉलर जो होता है ना, वो उसका अगर परफॉर्मेंस देखोगे हर मैच में कुछ ना कुछ है। दो ओवर में सिर्फ सोलह रन, फिर दो में बाईस, फिर दो में सत्रह, फिर लास्ट मैच में दो विकेट। मस्ट पिक होना चाहिए मेरे हिसाब से, बॉल फर्स्ट तो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। उसके बाद कौन है गाइस, लीला गुरु गु बेल्ली, ठीक है। लीला जो है इन्होंने भी अच्छा बॉलिंग किया, स्पेशली बॉल फर्स्ट, क्योंकि डेथ में आ जाते हैं तो बहुत इंपॉर्टेंट पिक रहेंगे गाइस। इस टीम से ओपनिंग बॉलिंग इम्तियाज़, लीला और नियामत। डेथ में गाइस इम्तियाज़ तो खेला नहीं है लास्ट मैच, मैं इग्नोर करना चाहता हूँ।
गाइस नियामत इस टीम से ना पावर प्ले में डालेंगे, ठीक है। मैंने एडिट कर दिया रहीब अदीब के साथ। अदीब ने लास्ट मैच में एक ओवर में पैंतीस खाया था, इसका पता नहीं अब यह बॉलिंग करेगा भी नहीं करेगा इस सीजन में। बट हाँ, नियामत, लीला और गाइस पी बैरागी आपको डेथ में भी आएंगे बॉलिंग करने के लिए, बहुत इंपॉर्टेंट है स्पेशली बॉल फर्स्ट लीला, क्योंकि आप ऐसे भी नियामत और पी बैरागी को तो रखोगे अपनी टीम में। गाइस इनका पास्ट रिकॉर्ड में अगर आओगे ना तो आपको दिखेगा कुछ प्लेयर, जैसे कि हसनैन नकवी, मैंने आपको लास्ट वीडियो में भी बताया था ये हर मैच में बॉलिंग करने वाला नहीं है। बट पी बैरागी तेरह मैच में इक्कीस विकेट सतहत्तर ओवर रन है, ये डोमेस्टिक में किंग है गाइस इस टीम के लिए, ठीक है। और उसके बाद अदीब असगर का भी डोमेस्टिक का परफॉर्मेंस अच्छा है, बट सीजन में अच्छा खास किया नहीं है। बट हाँ, इम्तियाज़ सरदार अगर खेलता है तो आपको डेथ में करते हुए दिख सकता है। मुझे लगता है कि ये इस मैच में आ सकते हैं तो पंत बन जाएंगे, क्योंकि मुझे नहीं लगता आपके ओपोनेंट लेंगे। नियामत सफ़ी बहुत ही अच्छे परफॉर्मेंस देते हुए आ रहे हैं। BYS से अगर ध्यान दोगे ना, आसिफ ओपन करेगा और बढ़िया कैप्टन वाइस कैप्टन है। सरप्राइजिंगली फर्स्ट मैच में बॉलिंग नहीं किया था, बट सेकंड मैच में इन्होंने बॉलिंग कराया। ऐसी एक अच्छे प्लेयर है मोहम्मद आसिफ, डोमेस्टिक में अच्छा क्रिकेट खेल के आ रहा है। वकस फातमी सत्ताईस और सैंतीस रन है, अरसलान सिद्दीकी का बाईस रन है, बट इनका भी मिडल ऑर्डर खास नहीं है। बट एक चीज़ क्या इनका अच्छा है कंपेयर टू इनका ओपोनेंट कि इनका मिडल ऑर्डर में ना एटलीस्ट हिटर तो है, क्योंकि हुमायूं भट्ट बहुत अच्छा हिटर है गाइस, ये टॉप ऑर्डर के बैट्समैन भी है। ऐसा हो सकता है कि हुमायूं को एज ओपनर और मोहम्मद आसिफ को मिडल ऑर्डर, जो इनका आइडियल पोजीशन है, मोहम्मद आसिफ वन डाउन से two down, Humayun Butt as opener play करते हैं डोमेस्टिक में। शजाइब का इस डिसेंट पिक है, बट मैं हुमायूं भट्ट स्पेशली जो विकी करता है उसके साथ जा सकते हो। नो डाउट हुमायूं भट्ट विकी नहीं कर रहा है, बट हाँ अगर बॉलिंग फर्स्ट होता है तो विकी के साथ या फिर शजाइब खान के साथ चले जाना। शजाइब विकी कर रहा है अगर बॉलिंग फर्स्ट होता है, अगर बैटिंग फर्स्ट होता है हुमायूं भट्ट खराब पिक नहीं रहेगा, अच्छा रहेगा। ताहा हसन गाइस अच्छे खासे बॉलर है और ये अच्छा खासा हिटिंग करा सकता है। आइडियली इनको टॉप ऑर्डर में खेलना चाहिए, अच्छे खासे हिटिंग करा लेते हैं मेरे हिसाब से। तो गाइस अरसलान सिद्दीकी को पीछे भेजना है चाहिए। ओवरऑल देखोगे तो इस टीम के पास ना प्लेयर अच्छे खासे हैं, मुझे लगता है कि ये टीम बहुत ख़राब नहीं है जितना ख़राब परफॉर्मेंस लास्ट मैच में था इनका, ठीक है। और नो डाउट इन्होंने इस सीजन में एक मैच जीता है और एक मैच हारा है। ज़कीरुल्लाह असमारी दोनों मैच में डेथ में करते हुए दिखा, तो बॉल फर्स्ट बहुत ही की रोल प्ले करेगा आपके लिए। गौहर सुल्तान इस टीम के लिए प्राइम बॉलर है, रख लेना। राजभूषण दोनों मैच में दो दो ओवर डाला, फिलहाल जनता इनको इग्नोर कर रहा है, आप ट्राई कर सकते हो। ओपनिंग बॉलिंग गौहर सुल्तान, राजभूषण, अल्ताफ अहमद। डेथ में कौन? जेड असमारी, मोहम्मद आसिफ, ताहा हसन। बहुत इंपॉर्टेंट है डेथ बॉलर को अपनी टीम में रखना, उनमें से एक होगा जेड असमारी और दूसरा होगा मोहम्मद आसिफ, ठीक है। ये पास्ट का रिकॉर्ड है इनका, अगर देखोगे तो शजाइब एज बॉलर भी प्ले कर सकते हैं, अगर विकी नहीं करते तो कैसी आपको बॉलिंग करते हुए दिखेगा। पाँच मैच में डोमेस्टिक में अठारह ओवर में दस विकेट है, 267 रन, बहुत ही अच्छा परफॉर्मेंस है शजाइब का। हुमायूं भी डोमेस्टिक में गाइस ग्यारह मैच में 305 रन है, बट हाँ ये एज बैट्समैन प्ले करते हैं सिर्फ। अरसलान सिद्दीकी का सात मैच में 211, तो ओवरऑल डोमेस्टिक में इस टीम का परफॉर्मेंस अच्छा है, आप बैक कर सकते हो इस टीम को। गाइस नीचे से मुझे जो इंपॉर्टेंट लग रहा है ना, ध्यान देना देना वकस फातमी T10 में नौ मैच में उन्नीस का एवरेज और डोमेस्टिक में नौ मैच में इकतीस का एवरेज, बट ये सिर्फ और सिर्फ आपको बैटिंग करते हुए दिखेगा। राजभूषण रिकॉर्ड देखो डोमेस्टिक में नौ मैच में सोलह विकेट है, T10 में नौ मैच में आठ विकेट, अच्छा प्लेयर है, एक आधा मैच शायद चले ना बट प्लेयर अच्छा है। मोहम्मद आसिफ डोमेस्टिक में इस टीम के लिए one of the leading run getter. मैंने यहाँ पे गलत लिखा था गाइस, 11 मैच में ना चौंतीस के एवरेज से 370 प्लस रन होगा, मैंने सैंतीस लिख दिया, माफ़ी चाहता हूँ, बट चौवालीस ओवर में बारह विकेट है, प्लेयर बहुत अच्छा है गाइस। टी टेन में भी सात मैच में सात ओवर है, साथ साथ उन्नीस का एवरेज है। मोहम्मद आसिफ छोड़ना मत, अच्छा प्लेयर है। मैंने यहाँ पे सैंतीस रन लिखा है, सैंतीस रन नहीं तीन सौ सत्तर प्लस रन है। ताहा हसन का इंपॉर्टेंट पिक रहेगा, स्पेशली वाइल बॉल फर्स्ट, क्योंकि इस टीम का प्राइम बॉलर है। गौहर सुल्तान फिर गाइस छः मैच में नौ विकेट निकाल के रखा है, डोमेस्टिक का मैं बात कर रहा हूँ। और गाइस नीचे से अगर देखोगे तो आप जेड असमारी का दिखेगा आपको ग्यारह मैच में आठ विकेट। गाइस ये थोड़े से प्लेयर है जिनके रिकॉर्ड थे ही नहीं और इनका ज़्यादा परफॉर्मेंस था भी नहीं इस मैच में। गाइस ये रहेगा फिलहाल टीम। देखो मैंने ताहा को कैप्टन बनाया, मैं ताहा के साथ <laughs> डेफिनेटली कैप्टनसी नहीं बनाऊंगा क्योंकि ये सिर्फ और सिर्फ को बॉलिंग करते हुए दिखेगा। चलो बॉल फर्स्ट मान लेता हूँ बट बॉल सेकंड तो कहते नहीं। मैं मोस्ट प्रोबेबली नियामत सफ़ी के साथ जाऊँगा एज कैप्टन। और गाइस क्या करूँगा मैं, इनको कैप्टन बना के ना वीसी शायद मोहम्मद आसिफ को यूज़ करूँगा, या फिर आसिफ को मैं कैप्टन बना के ना इसको वीसी, क्योंकि दोनों टॉप ऑर्डर में साथ साथ दो ओवर दे रहा है। Backup captain vice captain P Bairagi, मैं इन तीन के साथ जाऊंगा, ये नहीं बनेगा, ठीक है। तो ये रहेगा फिलहाल मेरा इस मैच का अपडेट। इस मैच का फाइनल और फ्यूचर मैचेस का अपडेट वगैरह ना मैं टेलीग्राम पे शेयर करते जाऊंगा, तो टेलीग्राम जुड़ जाना। वीडियो पसंद आए तो लाइक कर देना। Thank you, मिलते हैं मैच टाइम पे।